हेलो गधास। अब चाहो तो 20 सेकंड आगे से देख लो, पर अगर ये देख रहे हो तो ढंग से सुनना। ये कुछ रीजन्स हैं जो डेंसली सेटल्ड थे और वेल्दीएस्ट पार्ट्स थे, मतलब यहाँ बहुत लोग रहते थे और ये बहुत, यहाँ पर बहुत वेल्थ थी अकॉर्डिंग टू दो राइटर्स स्ट्रैबो और प्लिनी। तो इन्हें कैसे याद करेंगे? बेटी का एक कंपेनियन था, एक बेटी थी, उसका एक कंपेनियन था, मतलब एक जिगरी दोस्त था, जिसने गॉल नामक एक लड़के के घर से, ये जो गॉल है ना, ये उसके घर के नीचे ही रहता है, ठीक है। तो कंपेनियन ने क्या करा, गॉल नामक एक लड़के के घर से तेल की शीशी उठा ली, तेल की शीशी चोरी कर ली, तो शीशी ले ली, ली शीशी ली, तो सीसी ली। फिर उसे पछतावा हुआ कि नहीं यार, मैंने बुरा किया, मुझे चोरी नहीं करनी चाहिए थी। तो उसने सोचा कि ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, अगर वो सच बोल देगा तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, जो गॉल है वो गाली देगा, पर कम से कम उसके ज़ख्म तो चले जाएंगे। तो वो उसके घर गया गॉल के, और वहाँ उसने जाके सब कुछ सच सच बता दिया। गॉल ने क्या करा, उसे गाली दी, तो उसने ने क्या करा, खुशी खुशी गाली ली, तो हो गया गाली ली, और इसी के साथ उसके सारे ज़ख्म भी चले गए। तो बाय बाय ज़ख्म, यानी बाय जेकियम। वाह, क्लैपिंग प्लीज़। तो इसी के साथ बोलो,
Oh my goodness, oh my damn, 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 damn.
ना ना, तुम डेम नहीं, तुम बोलो फेम, क्योंकि वो रह गया, वो भी एक जगह है। तो अब करते हैं रिवाइज। रिवाइज करें तो सबसे पहले क्या था, सबसे पहले बेटी का, फिर उसका बेटी का का एक कंपेनियन था, तो हो गया कंपेनिया। उसने क्या किया, गॉल के घर से सीसी चुरा ली। तो सबसे पहले तो गॉल, गॉल कहाँ रहता था, उसके घर के नीचे, तो इसीलिए सदर्न गॉल। और फिर सीसी चुरा ली, सीसी ली, सीसी ली, सिसिली। फिर उसने सब कुछ बता दिया, तो उसने उसको गाली दी, तो उसने क्या करा, गाली ली, तो गाली ली हो गया। फिर उसके सारे जख्म चले गए, तो बाय जेकियम। और लास्ट में बोलो,
Oh my goodness, oh my damn, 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 damn.
नहीं यार, फेयम बोलो। ठीक है, तो सब कुछ सॉर्टेड है, एक बार फिर से देख लेते हैं। हमने ले लिया बेटिका, फिर आया हमारा कंपेनिया, उसके बाद हमारा क्या आया, कैम्पेनिया ने क्या करा, सदर्न गॉल, सदर्न गॉल के घर से क्या चुरा ली थी, शीशी चुरा ली थी। फिर उसको क्या मिली, गाली, तो इसीलिए गाली ली, और उसके बाद उसके सारे जो जख्म थे वो चले गए, तो बाइजेकियम। और लास्ट में बोलना है हमें फेयम। तो ये जगह जो थी वो कुछ कुछ चीज़ों के लिए फेमस थी, जैसे जो कैम्पेनिया है वो वाइन के लिए फेमस थी, जो सिसिली और बाइजेकियम है वो वीट के लिए फेमस थी, और ऐसे ही गैलीली मतलब गालीली क्या था उसमें अपनी फर्टिलिटी के लिए फेमस थी। अब आते हैं ट्रांसह्यूमन्स पे। ट्रांसह्यूमन्स क्या होता है, जो हर्डर्स होते हैं वो अपने जानवरों को चराने के लिए ऊंचे माउंटेन से नीची ज़मीन तक मूव करते रहते हैं, तो इसी मूवमेंट को कहते हैं ट्रांसह्यूमन्स। तो ये जो मूवमेंट है ये देखा गया है कि न्यूमिदिया जो जगह है वहाँ काफ़ी ज़्यादा देखी जाती है, मतलब वहाँ के लोग ऐसे पैस्चर के लिए मूव करते रहते हैं। अब जो मूवमेंट करते रहते थे तो इनके घर का क्या, तो ये अपने घर को भी साथ लेके मूव करते थे। और इनके जो घर होते थे वो होते थे ओवन शेप के, जिन्हें कहा जाता था मपेलिया। मतलब इनके ओवन शेप्ड हट्स जो होती थी उनको क्या कहा जाता था, उनके लिए एक पर्टिकुलर नाम था जिन्हें कहा जाता था मपेलिया। अब जब धीरे धीरे रोमन्स अपना राज्य नॉर्थ अफ्रीका तक बढ़ाने लगे, मतलब नॉर्थ अफ्रीका के कुछ पार्ट्स भी कैप्चर करने लगे, तो धीरे धीरे ये पैस्चर भी कम हो गया और इनकी मूवमेंट्स भी काफ़ी हद तक कंट्रोल में आ गई। अब जब हमने डाइवर्सिटी में लैंग्वेज की बात करी थी तब हमने देखा था ना कि स्पेन में कौन सी भाषा बोली जाती थी, सेल्टिक लैंग्वेज बोली जाती थी। तो लैंग्वेज का तो हमें पता है। और यहाँ के जो लोग होते थे ये हिल टॉप विलेजेस में रहते थे जिन्हें कहते थे कैस्टेला। अब क्या लगता है, ये पुराने टाइम की बात हो रही है तो यहाँ की कल्चरल और इकोनॉमिक लाइफ भी पुरानी ही होगी।
तुमको ऐसा लगता है? ऐसा नहीं है।
इजी लगता है क्या मोहिनी का डांस? इजी नहीं है।
पहला, diversified applications of water power around the Mediterranean, मतलब वाटर पावर के थ्रू एनर्जी ड्राइव करा करते थे। दूसरा, advances in water powered milling technology, milling technology जिससे वाटर पावर के थ्रू चलाया जाता था उसमें भी एडवांसमेंट्स हुए। तीसरा, use of hydraulic mining techniques, mining techniques में पानी का भी यूज़ होता था। चौथा, existence of well organised commercial and banking networks, बहुत ही तगड़े कमर्शियल और बैंकिंग नेटवर्क्स उस समय पर हुआ करते थे। और पांचवा कि वहाँ पे क्या था, वाइड स्प्रेड यूज़ था मनी का।